दोस्तों नमस्कार, learning by AP sir YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम अब मेंस के स्ट्रेटजी पर चर्चा करेंगे कि अब आपकी आगे की क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो उसके पहले अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो कई लोगों ने कमेंट बॉक्स में भी कमेंट किया कि पीडीएफ, तो लर्निंग बाय एपी सर लिख भी दे रहे हैं, लर्निंग बाई जिस नाम से यूट्यूब चैनल है इसी के नाम से लर्निंग बाय एपी सर के नाम से टेलीग्राम चैनल भी इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ सारी पीडीएफ शेयर की जाती। जो अभी आपका सिलेबस मेंस का है डिस्कस करने जा रहे हैं, ये पीडीएफ भी इसी टेलीग्राम चैनल पर हम शेयर करेंगे, तो इसको सभी लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके अलावा अन्य अदर मटेरियल भी शेयर किया जाता है। तो अब मेंस वाला सिलेबस पहले देख लेते, तो आपकी अब आगे की राह क्या होनी चाहिए। आप इसका प्रिंट आउट निकाल करके ऑप्शनल वाला सिलेबस और आपका जो कंपलसरी हिंदी निबंध का है उसको चिपका लीजिए, और चिपकाने के बाद उसको अच्छे से तैयार करिए। यानी जो जो टॉपिक दिए गए हैं उन उन टॉपिकों से क्वेश्चन जो आते हैं उनको अच्छे से तैयार कीजिए। तो यहाँ देखो अब आगे कितने नंबर का पेपर होगा, तो यहाँ देख लीजिए लिखा है मुख्य लिखित परीक्षा है परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम। प्रथम प्रश्न पत्र सामान्य हिंदी तथा निबंध का होगा। ये अलग-अलग निबंध और सामान्य हिंदी का नहीं होगा, एक ही पेपर में दो घंटे का पेपर होगा और टोटल ये सौ नंबर का होगा, सौ नंबर का होगा, जिसमें हिंदी भी होगी और साथ में एक निबंध एस्से भी लिखने के लिए आएगा। तो पचास नंबर में एक एस्से आएगा। अगर आपने अच्छा लिख दिया तो इसमें पैंतीस से चालीस नंबर तक की गुंजाइश है। तो ये जो हिंदी का पेपर है इसमें आप सत्तर से अस्सी नंबर तक प्राप्त कर सकते हो। सोचिए कितना आपका सत्तर से अस्सी नंबर सौ नंबर मिला सकते हैं अगर अच्छे से लिख आए तो। अपना ऑप्शनल पेपर आपका होगा तो ये आपका तीन घंटे का होगा, ये दो सौ नंबर का होगा। तो यहाँ द्वितीय प्रश्न पत्र वैकल्पिक विषय परंपरागत लिखा है। तो अब हिंदी का सिलेबस देखिए, हिंदी में पचास नंबर में क्या-क्या पूछा जाएगा। तो इसमें सिलेबस में क्या-क्या दिया है, आप पठित गद्यांश का संक्षेपण, तो एक आपका गद्यांश दिया जाएगा 500 शब्दों का, 600 शब्दों का, और खा आमतौर पर उसे वन थर्ड ये लिखाता है, कहने लिखने के लिए कहा जाता है, इस इसी को संक्षेप में लिखना होता है। हम इसको बताएंगे कि कैसे इसका संक्षेपण किया जाता है आगे कुछ वीडियो में। उसके अलावा यानी पैसे दे दिया जाएगा तो उससे संबंधित प्रश्न होंगे, उसी पैसे से आंसर छांट के लिखना होगा, या फिर बीच बीच में दो लाइन एक लाइन को अंडरलाइन कर दिया जाता है और कहा जाता है कि इसकी व्याख्या कीजिए और इसका उपयुक्त शीर्षक बताइए। तो इसमें पैसेज से किस टाइप के क्वेश्चन, संक्षेपण वाला एक पूछेगा, दूसरा क्वेश्चन दे करके पैसेज से आंसर छटवाएगा, दूसरा हो गया रेखांकित अंशों की व्याख्या करवाएगा या उपयुक्त शीर्षक, इसमें से कुछ भी पूछा जा सकता है, तो इसके लिए तैयार रहिएगा। आगे देखिए कितने नंबर का पूछा जाएगा, यहाँ कुछ लिखा नहीं है। आगे अनेकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द पूछेगा, अनेकार्थी शब्द, और यहाँ अनेकार्थी का मतलब हुआ जैसे लिख दिया द्विज, और द्विज माने क्या क्या होता है, तो इसके कई अर्थ होते हैं। ऐसे हरि, हरि के कई अर्थ होते हैं, तो इस टाइप के शब्द दे करके आपसे इसके पूछेगा कि इसके क्या अनेकार्थी शब्द आपके सिलेबस में है, तो इसको तैयार करिए। विलोम शब्द पूछेगा, पर्यायवाची शब्द, तत्सम तद्भव, क्षेत्रीय विदेशी शब्द, यानी जो देशज और विदेशज इसको कह लीजिए, तो ये आपके सिलेबस में है। वर्तनी, वर्तनी दो प्रकार की होती है, एक शब्द जैसे हमने ये लिखा श्रृंखला, ये सही है, या फिर इसमें ये सही है, ऐसे श्रृंगार, तो ये सही है कि कौन इस टाइप का शब्दों को शुद्ध करने के लिए। और दूसरा जो वर्तनी में आता है उस आपका शब्दों का वर्तनी और वाक्य शुद्धि, वाक्य शुद्धि ये देखो आगे लिखा है हिंदी भाषा में प्रयोग में होने वाली अशुद्धियाँ, तो यहाँ पर वाक्य जो शुद्धि है वो भी आपका पूछा जाएगा। इसके अलावा वर्तनी के बाद अर्थबोध, अर्थबोध के बाद शब्द रूप, और शब्द रूप में संज्ञा आता है, सर्वनाम आता है, संज्ञा सर्वनाम, उसके बाद आपका विशेषण, उसके बाद क्रिया विशेषण। तो ये सब जितने हैं एक एक टॉपिक को उठाइए, इसको करके जाइए, क्योंकि यहाँ शब्द रूप लिखा हुआ है। इसके अलावा शब्द रूप के अलावा अगला क्या, अगला है संधि। तो संधि जानते ही हो कि जैसे महेश्वर लिखा तो ये सब आपका, तो संधि वाला टॉपिक आपको तैयार करना है कि संधि आपके सिलेबस में है। संधि के अलावा यहाँ पर समास है, उसके अलावा क्रियाएं, कितने प्रकार की हिंदी में क्रियाएं होती है। आप इंग्लिश वाली तो जानती हो कि वर्ब इसको बोलते हैं, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, फिर प्रेजेंट इंडेफिनिट, ये सब जानते हो। लेकिन हिंदी में तद्धित यानी आपका जो तद्धित क्रिया क्या होती है, या इसी प्रकार की कितनी प्रकार की सकर्मक अकर्मक की क्रियाएँ कौन सी होती हैं, तो हिंदी के हिसाब से आपको तैयार करना। और हिंदी वर्णमाला, हिंदी वर्णमाला भी आपके जैसे आपका का खा गा वाला है, दंत है, ओष्ठ है, तो किस मूर्धा है, किसका उच्चारण कहाँ से होता है और उसमें से स्वर व्यंजन, इनके बारे में आपको एक बेसिक पता होनी चाहिए। तो हिंदी वर्णमाला आपके सिलेबस में लिखा हुआ है। इसके अलावा विराम चिन्ह, उसके अलावा शब्द रचना, वाक्य रचना, तो शब्द रचना, वाक्य रचना, उसके बाद अर्थ, उसके बाद मुहावरे और लोकोक्तियाँ, ये तो अच्छे से तैयार करिए। मुहावरे और लोकोक्तियाँ आपके सिलेबस में हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की मुख्य बोलियाँ और हिंदी उत्तर प्रदेश की मुख्य बोलियाँ केवल तैयार करिएगा, पूरे इंडिया की मत तैयार करने लगना है। यानी ये आ, हिंदी के अंतर्गत जो उत्तर प्रदेश की यूपी की बोलियाँ हैं वो आपको तैयार करना है। सबसे लास्ट वाला तीसरे लाइन पे आइए, ये लिखा हुआ है वाक्यों का हिंदी से अंग्रेजी अनुवाद, अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद। तो बेसिक टर्मिनोलॉजी अगर आपको पता होगी तब आप अनुवाद कर लोगे। यहाँ ऑफिशियल शब्द जो प्रयोग किए जाते हैं उसी से मिलता जुलता सेंटेंस दिया जाएगा। तो ऑफिशियल शब्द आप तैयार करिए हिंदी, क्योंकि वो एक स्टैंडर्ड के लेवल के शब्द होते हैं। अब आप कहोगे कौन सी बुक हम इसके लिए फॉलो करें, तो आप एक पतली सी बुक अगर फॉलो करना चाहते हो तो वासुदेव नंदन की हिंदी की बुक आती है, ये ले लीजिए। और पूरे जो इसमें सिलेबस में है सारा टॉपिक इस बुक में दिया है, बहुत संक्षिप्त दिया है, तो इससे कर लीजिए। अगर किसी को और ज़्यादा मन है और अच्छे से करना, एक बुक कोई लीजिएगा, पहले उसको अच्छे से तीन बार चार बार रिवीजन करके अच्छे से जितने टॉपिक आपके सिलेबस में दिए हैं इनको अच्छे से कर जाइए, तो फिर दू-, दूसरी बुक उठाइएगा। दूसरा, इसके अलावा जो अन्य बुक करना चाहते हैं तो एक आता है पृथ्वीनाथ पांडे, पीएन पांडे की बुक आती है, तो पीएन पांडे की बुक आप रेफर कर सकते हैं। तो या तो पीएन पांडे की ले लीजिए, दो में से कोई ले लीजिए। अगला यहाँ निबंध, निबंध वाले में देखो क्या क्या किस टाइप के निबंध पूछे जाएंगे। ये पाँच सौ, पाँच सौ शब्द में केवल एक निबंध लिखना होगा और ये आपका ये टॉपिक दिए गए हैं। साहित्य व संस्कृत, राष्ट्रीय विकास योजनाएं क्रियान्वयन, जो भी योजनाएं चल रही हैं उससे क्वेश्चन निबंध का टॉपिक बना दिया जाएगा। पीसीएस में हालांकि 2020 में पूछा ही गया था आयुष्मान भारत, सारी योजनाएं नहीं, बहुत।
जो बहुत हाईलाइट स्कीम होती हैं उसी पर आप फोकस रहिएगा, वही पूछी जाएगी। जैसे पीसीएस में आयुष्मान भारत पे निबंध आया था, स्वच्छ भारत, मेक इन इंडिया, जो ये पहले हैं या स्कीम है, इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आपका टॉपिक लिखा है राष्ट्रीय विकास योजनाएँ और उनका क्रियान्वयन। अगला टॉपिक है राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, सामायिक, सामाजिक समस्याएँ, जैसे आतंकवाद हो गया, उसके बाद साइबर क्राइम, तो इस प्रकार के मुद्दे भी पूछे जा सकते हैं। अगला विज्ञान व पर्यावरण, साइंस का भी टॉपिक दिया जा सकता है, एनवायरनमेंट, तो विज्ञान और पर्यावरण टॉपिक पे आपको अच्छे से तैयार करना, जैसे जलवायु परिवर्तन, ये बहुत ज्वलंत मुद्दा है, तो इसके हर आयाम को तैयार करिए। इसके अलावा प्राकृतिक आपदाएँ, उनका निवारण, तो प्राकृतिक आपदाओं में फ्लड हो गया, चक्रवात हो गया, भूकंप हो गया, सुनामी हो गई, तो इस टाइप के भी टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं। तो एक एक को टॉपिक को उठाइए और उसके सारे आयाम पे आप शॉर्ट नोट्स बना लीजिए। और सबसे लास्ट है कृषि उद्योग व्यापार। चूँकि आप कृषि के लिए स्पेशल एग्रीकल्चर के लिए एग्ज़ाम दिए हो, तो यहाँ ये टॉपिक तो आपको ज़रूर करना चाहिए। कृषि उद्योग व्यापार यहाँ से निबंध का अगर इस पे अच्छी कमांड बनाई, एग्रीकल्चर से फिक्स है, निबंध आएगा ही आएगा, तो इस टॉपिक को आपको अच्छे से कृषि उद्योग व्यापार वाला करना है। तो ये आपके छह टॉपिक आपके सामने लिखे हुए हैं। हिंदी का हमने बता ही दिया। तो इन टॉपिक, जो जो टॉपिक में लिखा है केवल उतने ही मुद्दे पर अपने आप को फोकस रखिए। इसके बाद आपका ऑप्शनल होगा, तो 100 नंबर का आपका ये हिंदी और निबंध का होगा, और 200 नंबर का पेपर आपका क्या होगा, ऑप्शनल का होगा। और 200 नंबर में 8 क्वेश्चन दिए जाएँगे, ठीक। 8 क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 8 क्वेश्चन में यहाँ आपका देखिए लिखा हुआ है कि वैकल्पिक विषय की योजना क्या होगी, प्रश्नों की संख्या टोटल 8 होगी, प्रश्न पत्र संख्या खंड आ दो सेक्शन में बटा होगा, सेक्शन ए और सेक्शन बी, दो भागों में विभाजित होगा। सेक्शन आगे लिखा हुआ है कि चार चार प्रत्येक में होंगे, टोटल 8। प्रश्न संख्या 1 और 5 अनिवार्य होगी, यानी 1 और 5 को आपको करना ही करना है, यहाँ कोई चॉइस नहीं है। इसके अलावा अन्य बचे कितने क्वेश्चन, 2 आप कर लिए हो, तो सेक्शन जो ए होगा इससे कम से कम एक क्वेश्चन करिए।
सेक्शन जो बी होगा इससे भी कम से कम करिए। तो दो पहले आप कर लिए हो, एक और पाँच तो कंपलसरी हो तो करने करना है। सेक्शन ए से एक किए, सेक्शन बी से दो कर लीजिए, या सेक्शन ए से दो करिए तो सेक्शन बी से एक कर लीजिए। तो तीन क्वेश्चन यहाँ से करना है, दो ये कंपलसरी वाले करने हैं, टोटल पाँच क्वेश्चन करने हैं। और पाँच क्वेश्चन का मतलब हुआ चालीस इंटू पाँच मल्टीप्लाई करोगे तो कितना बनेगा, दो सौ। तो ये दो सौ नंबर का आपका सिंगल ऑप्शनल का पेपर होगा, इसमें दो पेपर नहीं होंगे। तो इस अपने ऑप्शनल पे अच्छे से कमांड बनाइए। और यहाँ देखो जो डी एच ओ, इसी को बोलते हैं डिस्ट्रिक्ट हार्टिकल्चर ऑफिसर, इसका देखो ये यहाँ सिलेबस दे रखा है। इतनी सिलेबस को ही अच्छे से आपको तैयार करना है। सिलेबस में agro clim climatic zones of UP है एंड इंडिया का है, meaning and scope of agricultural meteorology, atmospheric weather variables है, ग्लोबल वार्मिंग देखो यहाँ भी टॉपिक है, काजेज ऑफ क्लाइमेट चेंज है, जलवायु परिवर्तन and its impact on agriculture. तो जलवायु परिवर्तन जो यहाँ से कॉमन पॉइंट निकालिए और यहाँ के बहुत सारे कॉमन पॉइंट जो आपका वहाँ आ, आ, जो साइंस इन्वायरमेंट और साथ ही जो लास्ट वाला कृषि इंडस्ट्री उद्योग व्यापार वाला टॉपिक था उससे काफ़ी कोरिलेट हो जाएगा। तो ये जो सिलेबस आपके सामने है, ये सिलेबस हम आपको चैनल का नाम बताई दिए, लर्निंग बाय एपी सर, वहाँ शेयर कर देंगे। तो वहाँ से इसको अपने जहाँ आप सोते हो वहाँ इसको सिलेबस को प्रिंट आउट करके चिपका लीजिए और इसको आपको याद हो जाना चाहिए सिलेबस। ये टॉपिक है, हर एक टॉपिक को उठाइए, अच्छे से कवर कर जाइए। इसके अलावा जो एमएससी या अन्य स्पेशलाइजेशन वाली पोस्ट हैं जिनमें principal government food science training centre and food preservation officer class two, इसमें जो क्वालिफाई करेंगे तो उनके लिए ये सिलेबस लिखा हुआ है। इसके अलावा अगला सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट ग्रुप, इनके लिए अलग सिलेबस लिखा है। ऐसे नहीं ये आपका जितने भी पोस्ट हैं सबके लिए अलग-अलग सिलेबस ये आपका मेंस का दिया हुआ है। तो जो जिस पोस्ट के लिए क्वालिफाई करेगा उसका उस हिसाब से यहाँ पर जो पेपर नंबर टू होगा ऑप्शनल, उसका पेपर लिया जाएगा। तो अब आंसर की का वेट मत करिए, इतना समय नहीं है, क्योंकि आपको लग रहा है बहुत कम है, बहुत कम नहीं है, अच्छे से आपको कवर करना है और कोशिश करिए जो उधर सौ नंबर का है। हिंदी, हिंदी में पूरे पूरे नंबर मिलते हैं अगर आपने बिल्कुल सही कर दिया, संक्षेपण अच्छे से कर दिया तो अस्सी परसेंट मार्किंग वहाँ होती। तो हिंदी निबंध में आप अस्सी नंबर ये टारगेट करिए।
अस्सी नंबर आएंगे अगर अच्छे से आपने सब कुछ मैनेज करके अच्छा कंटेंट में लिख दिया, हिंदी को अच्छे से तैयार कर लिया। अस्सी नंबर यहाँ से और बाकी दो सौ नंबर आपका, ये सौ नंबर में बता रहे हैं अस्सी नंबर, और यहाँ दो सौ नंबर में आपके सौ नंबर, यहाँ कम से कम सौ से एक सौ बीस नंबर इधर टारगेट करिए, और ज़्यादा ही सत्तर परसेंट एक सौ चालीस तक भी आप इसका टारगेट तो आपको एक अस्सी परसेंट एक सौ साठ का होना चाहिए। अगर यहाँ इधर से कुछ कम हुआ, अगर इधर अस्सी नंबर तक आप मैनेज कर लिए तो मामला आपका क्या हो जाएगा, बन जाएगा। इसको नज़र नज़रअंदाज ये सौ नंबर मत करना, क्योंकि दो सौ का क्या है, आधा है। फिफ्टी परसेंट अगर दो सौ से हम कंपेयर करें तो आपका क्या है, आधा है। यानी टोटल तीन सौ नंबर का वन थर्ड जो वेटेज है वो हिंदी और निबंध का है। तो इसको हम किसी भी कीमत पर नज़रअंदाज नहीं कर सकते। अब हिंदी में निबंध के कुछ मुद्दों पर हम आपसे जब जब समय मिलेगा तब तक आ, बुलेट पॉइंट के साथ उपस्थित होंगे। और आप learning by AP sir Telegram channel को भले ज्वाइन कर लीजिए, वो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। और अगर ये लर्निंग बाय एपी सर से आपको कुछ फ़ायदा हो रहा तो आपको इच्छा हो तो आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कई लोगों को जैसे पार्ट वन टू थ्री फोर में आंसर की डाले, कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि बाकी आंसर की आपको क्या आंसर ही नहीं पता थे। अब उनको कैसे बताएं कि वो वीडियो को वो में जा कर के प्लेलिस्ट में चेक करिए सारे पार्ट, जबकि उसमें लिखा भी हुआ है पार्ट वन पार्ट टू। तो कोई बात नहीं, कुछ लोगों का इतने टेक्नोलॉजिकली एडवांस नहीं होते हैं, चीज़ें वो नहीं पता होती हैं, पहली बार वीडियो देख रहे होते हैं या कैसे वीडियो वाले ऑप्शन में जा कर के देखा जाता है वो चीज़ें पता नहीं होती हैं। तो आप टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। इसी के साथ ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपका कोई अन्य सजेशन है या अन्य कुछ आपसे हमसे अन्य कुछ उम्मीद है कि ये आप आ, और हमारे लिए कुछ कर सकते हैं तो आप कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे सूचित करें। उस पर ज़रूर उस पर पहल ली जाएगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।